Working with files in Python की एपिसोड में आपका स्वागत है। इस एपिसोड में हम देखेंगे अगर हमें ओनली डायरेक्टरी के अंदर डायरेक्टरी प्रिंट आउट करना है या लिस्ट प्रिंट आउट करना है, means files list print out करना है, तो हम किस प्रकार से करते हैं। फॉर एग्जांपल, ये जो वर्किंग विथ फाइल्स का अगर मैं फोल्डर दिया तो मुझे सिर्फ अगर ये चार डायरेक्टरी प्रिंट करनी है आउटपुट में, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, या तो फिर सिर्फ ये जो दो लिस्ट फाइल्स हैं इनको मैं प्रिंट करना है तो कैसे कर सकता हूँ। उसके लिए हमने जुपिटर का पेज ओपन कर लिया है और हमारी फेवरेट लाइब्रेरी को हम इंपोर्ट कर लेते हैं, इंपोर्ट ओएस। शिफ्ट इंटर करेंगे तो ये रन हो जाएगा। आप ये रन भी क्लिक कर सकते हैं। अब हम एक फंक्शन लिखते हैं, क्या लिखेंगे, def display directory, ठीक है, और इसके लिए हमें एक फोल्डर की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद में कॉलन इंटर, तो विथ ओ एस डॉट scandir, ठीक है, ये बहुत यूज़फुल फंक्शन है। हम विथ क्यों लिख रहे हैं, बिकॉज इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन रहती है एज एन इटरेटर के समान, तो एज एंट्रीज, ठीक है, एंट्रीज। तो अब हर एक हमको प्रिंट करना है डायरेक्टरी, तो फॉर, ठीक है, एंट्री वाई इन एंट्रीज, ठीक है, मैं ये एंट्रीज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें हम लोग एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पे एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं। मैं for a sake of simplicity उसको एंट्री लिख देता हूँ। अब मुझे क्या लिखना है, इफ मेरा क्या है, एंट्री डॉट is_dir, अगर ये डायरेक्टरी है तो मुझे प्रिंट करना है। प्रिंट क्या करना है, डायरेक्टरी नेम, ठीक है, और क्या करना है, सारी एंट्रीज ही है, तो डायरेक्टरी नेम में अभी एंट्री डॉट नेम प्रिंट करना है, ठीक है। अब मैं इसको एंटर करता हूँ और अब ये मेरा फंक्शन को मैं कॉल कर लेता हूँ। अब फंक्शन को कॉल करना है तो मुझे इसमें एक फ़ोल्डर देना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी फोल्डर मैं दे देता हूँ वर्किंग विथ फाइल्स, ठीक है। अब मैं ये वाला फोल्डर दे देता हूँ वर्किंग विथ फाइल्स। अब देखिए दोस्तों, इसमें सिंगल स्पेस कैरेक्टर्स है, तो अगर स्केप कैरेक्टर्स वगैरह आ जाता है तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो हम इसको आगे आर लिख देते हैं। ठीक है, अब हम रन करेंगे। होप कहीं मैंने प्रिंटिंग मिस्टेक, इंडेंटेशन मिस्टेक नहीं की हो। ओहो, मैंने कुछ गलती नहीं की है और मुझे ये रिज़ल्ट मिल गया है। तो देखिए इसमें ये चार directories हैं, इसमें ये चार directories हैं। अब मुझे इसमें फ़ाइल नेम चाहिए, तो इसमें सिंपल ये वाला फंक्शंस को हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, पेस्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जो ये जो is_dir है इसको सिंपल फाइल लिख देते हैं। तो यहाँ पे डायरेक्टरी नेम, यहाँ पे फाइल नेम। जैसे ही हम इसको रन करते हैं, देखिए ये फाइल नेम आ गया। दो फाइल और एक ही टेम्परेरी फाइल है, ये हिडन फाइल है, इसके लिए आपको नहीं दिखाई देगी। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा, व्यू सॉरी ऑप्शन जाऊँगा। अगर मैं यहाँ पे व्यू में शो हिडन फाइल्स कर देता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ, तो आपको ये दिख जाएगी। तो बुक अंडरस्कोर ये आपको दिख गई। तो थैंक यू फॉर टुडे, मिलते रहेंगे नेक्स्ट एपिसोड में।